दोस्तों आज का वीडियो होगा जहां पे मैं आपसे बात करने वाला हूं टॉप फाइव upcoming smartphones के बारे में जो कि नवंबर में लॉन्च होने वाले हैं। सो गाइस, नवंबर के अंदर आपको बहुत सारे अमेजिंग डिवाइसेस देखने के लिए मिलने वाले हैं। OnePlus, Xiaomi, Vivo and बहुत सारे ब्रांड्स के काफ़ी अच्छे हाई स्पेसिफिकेशंस वाले डिवाइसेस देखने के लिए मिलेंगे एंड ऑलमोस्ट सारे डिवाइसेस फाइव जी इनेबल होने वाले हैं। सो गाइज़, अगर आप एक नया स्मार्टफोन लेने के बारे में सोच रहे तो ये वाला वीडियो डेफिनेटली पूरा देखना और एक नया स्मार्टफोन आपको इस लिस्ट में से डेफिनेटली पसंद आने वाला है। सो गाइस, वीडियो को शुरू करने के पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो Subscribe के बटन को प्रेस कर दीजिए ऐसे लेटेस्ट वीडियोस को देखते रहने के लिए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों इनमें से सबसे बेस्ट आपको कौन सा डिवाइस लगा ये चीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना मुझे वीडियो को पूरा देखने के बाद। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जो सबसे पहला फ़ोन है जो कि नवंबर के अंदर लॉन्च हो सकता है ये है OnePlus Nord 3 5G। अब गाइस OnePlus Nord 3 काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रखा है और इसको ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि नवंबर के अंदर ये लॉन्च हो जाएगा और इसमें आपको बहुत सारे अमेजिंग फीचर्स मिलते हैं। सबसे पहले यहाँ पे परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो मीडियाटेक डायमेंसिटी 1200 प्रोसेसर दिया जा रहा है। इसके साथ यहाँ पे इसको पेयर किया गया है एट जी बी रैम के साथ। डिस्प्ले आपको 6.43 इंचेस का फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले मिलने वाला है। 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट होगा, बीजललेस डिस्प्ले होगा, पंच होल कटआउट के साथ आने वाला है। फ़ोन के अंदर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने के लिए मिलेगा इसके रेयर पैनल पे 50 plus twelve plus five megapixel and यहाँ पे आपको फ्रंट के अंदर इसके 32 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा मिलने वाला है जो कि फुल एच डी रिकॉर्डिंग कर सकता है। बैटरी की बात करते हैं तो 4300 एम एच की आपको बैटरी मिलेगी, प्लस यहाँ पे 120 वाट का फास्ट चार्जिंग मिलने वाला है which is a great thing. तो फ़ोन आपका बहुत ज़्यादा जल्दी से चार्ज हो जाने वाला है। इसके साथ गाइज यहाँ पे आपको वन ट्वेंटी एट जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा, बट यहाँ पे आप इसको एक्सपैंड नहीं कर सकते हैं, आप हायर वेरिएंट्स की तरफ जा सकते हैं। यहाँ पे इसका प्राइस एक्सपेक्ट किया जा रहा है twenty six to twenty nine thousand के बीच में। इसके बाद Xiaomi की तरफ से Mi Mix 4 भी नवंबर के अंदर लॉन्च हो सकता है और ये काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम डिवाइस होगा जिसका प्राइस ऑलमोस्ट 60,000 के आसपास का होने वाला है और इसके अंदर आपको बहुत ही अच्छे काफ़ी शानदार फीचर्स मिलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन का 888 प्लस प्रोसेसर देखने के लिए मिल जाएगा जिसको पेयर किया गया है एट जी बी रैम के साथ। यहाँ पे आपको 6.67 इंचेस की एमोलेड डिस्प्ले मिल जाएगी, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करेगा ये डिस्प्ले, गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन है, बीजललेस डिस्प्ले होने वाला है। और यहाँ पे कैमरा की बात करते हैं तो ट्रिपल रेयर कैमरा सेटअप आपको मिलता है जहाँ पे प्राइमरी सेंसर होगा 108 मेगापिक्सल का प्लस 8 मेगापिक्सल प्लस 13 मेगापिक्सल, जिससे गाइज आप 4K and 8K भी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, 8K recording eight 24 FPS। साथ में फ्रंट में आपको 20 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। और यहाँ पे बैटरी की बात करते हैं तो 4500 एम एच की बैटरी मिल जाती है, 120 वाट का फास्ट चार्जिंग मिल जाता है।
यहाँ पे आपको डुअल सिम का सपोर्ट ऑब्वियसली मिल जाएगा, लेकिन दोनों सिम यहाँ पे नैनो है, पर यहाँ पे आपको माइक्रो एसडी कार्ड का सपोर्ट नहीं मिलता है और वन ट्वेंटी एट जी बी के इंटरनल स्टोरेज वेरिएंट से ये स्टार्ट हो जाता है। आप आगे के वेरिएंट्स की तरफ भी जा सकते हैं। सो एक बहुत ही अमेजिंग डिवाइस है, काफ़ी अच्छे फीचर के साथ आ रहा है। तो अगर आप एक प्रीमियम डिवाइस लेना चाहते हैं तो आप इसके लिए भी वेट कर सकते हैं। तो इसके बाद Realme की तरफ से एक बजट डिवाइस लॉन्च होने वाला है जो कि है Realme 9 Pro, और ये डिवाइस काफ़ी अच्छे फीचर्स के साथ आता है, डिसेंट फीचर है according to the price. So यहाँ पे स्नैपड्रैगन 730 प्रोसेसर आपको मिलने वाला है, प्लस एट जी बी रैम यहाँ पे मिल जाता है, 6.5 इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है 405 पी पी आई वाली, bezelless display with punch hole cutout आपको यहाँ पे मिलता है। फ़ोन के अंदर आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिल जाएगा, 108 मेगापिक्सल का इसका प्राइमरी सेंसर है और फ्रंट में आपको 16 प्लस 2 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा मिल जाता है। यहाँ पे आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाती है, फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। यहाँ पे आपको डुअल सिम का भी सपोर्ट मिलता है, या फिर आप एक सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। प्राइस की बात करते हैं तो अराउंड 20,000 इसका प्राइस होने वाला है गाइस, एंड बजट के हिसाब से एक अच्छा डिवाइस है जिसके लिए आप वेट कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद जो नेक्स्ट फ़ोन हो जाता है हमारे लिस्ट का, ये है Xiaomi Redmi Note 11 Pro Max 5G। मतलब नाम काफ़ी बड़ा सा है और काफ़ी अच्छा डिवाइस भी होने वाला है। बजट के हिसाब से काफ़ी अच्छे फीचर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो सबसे पहले तो फाइव जी इनेबल डिवाइस होने वाला है, स्नैपड्रैगन 778G प्रोसेसर के साथ आएगा, जिसको पेयर किया गया है सिक्स जी बी रैम के साथ। 6.67 इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है 395 पी पी आई वाली, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को ये सपोर्ट करता है। साथ में यहाँ पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिल जाता है, 108 मेगापिक्सल का है इसका प्राइमरी कैमरा, और यहाँ पे आपको फ्रंट के अंदर 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। रियर कैमरा से गाइस आप 4K रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफ पी एस पे। एंड यहाँ पे आपको 5200 एम एच की बैटरी मिल जाती है, 33 वॉट का फास्ट चार्जिंग मिल जाता है, डुअल सिम का सपोर्ट मिल जाता है। एंड यहाँ पे आपको one twenty eight G B internal storage मिलेगा, जिसको आप five hundred and twelve G B तक एक्सपैंड कर सकते हैं। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस के हिसाब से काफ़ी अच्छा डिवाइस है और इसका प्राइस अराउंड 20,000 इसका भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है। नेक्स्ट गाइज यहाँ पे वीवो की तरफ से X70 को लॉन्च किया जाएगा नवंबर में, जो कि एक प्रीमियम डिवाइस होने वाला है वीवो की तरफ से। और इसके फीचर्स की बात करते हैं गाइस तो मीडियाटेक डायमेंसिटी 1200 प्रोसेसर के साथ आने वाला है, जिसको पेयर किया गया है एट जी बी रैम के साथ। 6.5 इंचेस की एमोलेड डिस्प्ले आपको मिल जाती है 398 पी पी आई वाली, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को ये डिस्प्ले भी सपोर्ट करती है। और यहाँ पे आपको ट्रिपल रेयर कैमरा मिल जाएगा डिवाइस के अंदर, 40 प्लस 12 प्लस 2 मेगापिक्सल का, 4K रिकॉर्डिंग को सपोर्ट करता है 30 एफ पी एस पे। फ्रंट के अंदर आपको 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है, ये भी 4K रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है 30 एफ पी एस पे।
साथ में यहाँ पे बैटरी की बात करते हैं तो 4400 हंड्रेड एम एच की बैटरी है, 44 वॉट का फास्ट चार्जिंग है। आप मेमोरी को एक्सपैंड नहीं कर सकते हैं गाइज, लेकिन आप हायर वेरिएंट्स की तरफ डेफिनेटली जा सकते हैं। तो ये जो डिवाइस है गाइज एक प्रीमियम डिवाइस होने वाला है, तो प्राइस भी इसका प्रीमियम होगा, 40,000 प्लस इसके प्राइस को एक्सपेक्ट किया जा रहा है। और ये चीज़ ऑफिशियली कंफर्म हो चुकी है कि नवंबर के अंदर ये डिवाइस आपको देखने के लिए मिल जाएगा फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में। तो ये थे कुछ 5 बेस्ट डिवाइसेस जो कि आपको नवंबर के अंदर देखने के लिए मिलने वाले हैं, 5 बेस्ट स्मार्टफोन्स। तो आप इनके लिए वेट कर सकते हो। और वीडियो कैसा लगा ये चीज़ कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। सो आज के वीडियो के अंदर फिलहाल इतना ही। Thank you very much.